Assalamo Alaikum everyone, welcome back to my YouTube channel. I am Javeria Kamal. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। इस वक्त मैं मौजूद हूँ जी वाओ फाइव पर और यहाँ पर हर चीज़ मिलती है पाँच Riyal की। लास्ट टाइम में मैंने इसकी वीडियो बनाई थी, हर चीज़ तो कवर नहीं कर पाऊँगी क्योंकि ये इस कदर ह्यूज है माशाल्लाह से कि विज़िट भी पूरा नहीं हो सकता। विज़िट भी पूरा करने के लिए मुझे लगता है कि पूरा दिन चाहिए। लेकिन जहाँ जहाँ मैं जाती रहूँगी जल्दी जल्दी चीज़ें आपको दिखाती रहूँगी कि यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी हैं जो आप तोहफ़ा देने के लिए भी लेकर जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर चीज़ें ऐसी हैं कि अगर आपको चीज़ों की पहचान है तो आपको यकीनन बहुत ही अच्छी चीज़ें मिल जाएंगी। खाने पीने की चीज़ें मिलती हैं, क्रॉकरी मिलती है, gifts gifts आइटम्स होते हैं और घर की डेकोरेशन का सामान होता है, टी शर्ट्स हैं, स्वेटर्स हैं, मतलब बहुत कुछ आपको मिलेगा। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पर अच्छी सी शॉपिंग करें और आएँ, इसकी जो लोकेशन है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब आ, आ, अगर आप यहाँ पर आना चाहते हैं तो बिल्कुल आ सकते हैं, टैक्सी वाले को दिखा सकते हैं, पिक्चर दिखा, डिस्क्रिप्शन में मैं जो लोकेशन दूँगी आप उसको भी फॉलो कर कर यहाँ पर आ सकते हैं। इसका नाम है वाओ फाइव। चलें अब देखते हैं कि यहाँ पर क्या क्या मिल रहा है और क्या क्या क्वालिटी मिल रही है।
तो ये है जी वाओ फाइव, आप ये स्क्रीनशॉट ले लें। और वैसे आप हरम के पास भी आ, किसी टैक्सी वाले भाई से ये कहेंगे कि हमें वाओ फाइव जाना है। वैसे मैं लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में ऐड कर रही हूँ, तो आप गूगल मैप पर भी फॉलो कर कर आराम से जा सकते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले जब हम एंटर होते हैं तो सबसे पहले जो सेक्शन आता है वो आता है ई टेबल, यानी कि खाने पीने की काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ पर आपको मिल जाएंगी। अच्छा, यहाँ पर एक बात बताऊँ मैं आपको, पहले मैं भी यही समझती थी कि यहाँ पर जो चॉकलेट्स वगैरह मिलती हैं वो शायद मतलब इतनी अच्छी नहीं होती, लेकिन मैंने हरम के पास वही सेम चॉकलेट के पैकेट्स फिफ्टीन टू ट्वेंटी रियाल्स में जो है वो देखे हैं, जो कि हरम के पास मिल रहे होते हैं, मस्जिद नबवी के पास भी, यानी कि Madina में भी और Makkah में भी। तो वो फिफ्टीन ट्वेंटी रियाल्स के मिल रहे होते हैं और यहाँ पर आपको वही पैकेट 5 Riyal का मिल जाता है। एक्चुअली यहाँ पर 5 Riyal का मतलब है कि फाइव पॉइंट सेवेंटी फाइव, यानी कि 5 Riyal और सेवेंटी फाइव हलाला, यानी कि पौन Riyal, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ पैसे होते थे वहाँ पर सेवेंटी फाइव हलाला पौन Riyal होता है। तो आ, मतलब पौने छः Riyal जो है वो एक चीज़ होती है। आ, क्योंकि इसका नाम पहले वाओ फाइव था, मतलब कि 5 Riyal market से ही लोग जानते पहचानते हैं और शायद महंगाई की वजह से उन्होंने सेवेंटी फाइव हलाला जो है वो बढ़ा दिया है, आ, मतलब पर पर पीस। अच्छा, यहाँ पर आपको हर तरह की चीज़ मिल जाएगी। ये मार्केट वैसे तो बेस्ट उन लोगों के लिए ही ज़्यादा है जो कि Madina, Makkah या सऊदी में कहीं पर भी रहते हैं, लेकिन यहाँ की चीज़ों की क्वालिटी काफ़ी सारी चीज़ों की, स्पेशली ये जो अब अभी आप बैग देख रहे हैं, इस तरह के ये जो बैग्स हैं ये आपको बहुत सारी चीज़ों में काम आ सकते हैं। इनकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। और बल्कि शायद मैं उसका क्लिप बनाना भूल गई हूँ। यहाँ पर जो लोग ऑफ़िस जाते हैं और लंच वगैरह लेकर जाते हैं, उनके लिए जो लंच बॉक्स के यहाँ पर बैग्स हैं इतने खूबसूरत और इतनी अच्छी क्वालिटी के कि लिटरली अगर हम मतलब जैसे हम पाकिस्तान में, इंडिया का मुझे इतना आइडिया नहीं है क्योंकि मेरी ज़्यादा जो व्यूअरशिप है वो पाकिस्तान और इंडिया की है, लेकिन मैं पाकिस्तान की बात करूँगी तो आपको अगर सस्ती जगहों पर हम जाते हैं तो चीज़ की क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा लो होती है। यहाँ पर यह है कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपको लगेगा कि शायद इतनी वर्थफुल नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो लिटरली आप हैरान रह जाएंगे कि अच्छा ये 5 Riyal में मिल रही है, तो बहुत ज़्यादा अच्छी है। इस तरह के बैग्स मैंने लिए थे और ये बहुत ही अच्छे और बहुत अच्छी क्वालिटी के हैं। खैर बच्चों के हिसाब से भी जैसे अगर आपने gift देना है तो आप बहुत अच्छी यहाँ पे शॉपिंग कर सकते हैं। अगर आपके साथ ख़ुद ही बच्चे हैं तो एक मैं यहाँ पे डिस्क्लेमर दे दूँ कि प्लीज़ उनको मत लेकर जाइएगा, नहीं तो आपका बहुत ख़र्चा होगा, क्योंकि इस मार्केट का मैंने जिसको भी बताया वो बहुत ज़्यादा ख़र्चा कर कर आए हैं, क्योंकि ये मार्केट है ही वाकई में बहुत अच्छी। अच्छा, यहाँ के जो स्लीपर्स हैं, आ, मैं आपको सच बताऊं इतनी अच्छी क्वालिटी के स्लीपर्स आज तक मुझे कहीं से भी नहीं मिली हैं और यहाँ की जो स्लीपर्स हैं वो इस कदर अच्छी क्वालिटी के हैं कि आप पहन पहन कर परेशान हो जाएंगे, लेकिन वो बिल्कुल ठीक रहती है। लेकिन बस यह है कि आपको देखनी पड़ेगी, इनके अंदर भी कुछ होती होंगी जो थोड़ी लो क्वालिटी होती होगी, लेकिन आप ढूंढें तो इतनी ज़बरदस्त क्वालिटी मिल जाती है। लेकिन आ, मेरा मेरा जो साइज़ है वो ज़रा कम ही मिलता है, आ, क्योंकि मुझे काफ़ी ज़्यादा छोटे साइज़ की चप्पल आती है, तो कभी-कभी ऐसा होता है कि वो नहीं थी, आ, नहीं मिलती है, तो इस वजह से आ, मुझे मतलब इतना फ़ायदा नहीं होता। लेकिन जिनके साइज़ेज़ यहाँ से मिले उनके लिए बेस्ट है। और ये आप देखें बच्चों के बैकपैक्स, उफ ये इतने प्यारे थे और लिटरली ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि प्यारे लग रहे हैं, इनकी क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी थी और बहुत ही ज़्यादा जो है वो अच्छे लग रहे थे। दिल तो जब ऐसा होता है आप जाते हैं ना और ऐसी मार्केट्स में जाते हैं तो आपको बहुत सारे लोग ऐसे याद आ रहे होते हैं कि जिनके लिए ले लें हम, लेकिन चूंकि हमारे पास लगेज लिमिटेड होता है और ऑब्वियसली हमारे पास बजट भी लिमिटेड होता है तो हम इतना कुछ नहीं ले सकते। लेकिन अगर आपका बजट अच्छा है और आपके पास लगेज में लिमिट भी है, यानी कि आपके पास लगेज में जगह है, तो ये वाली मार्केट ज़रूर विज़िट करें, तो वाकई में आपका दिल खुश हो जाएगा। अच्छा, मैं वॉइस ओवर इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मैं जब इस मार्केट में गई थी तो मैं थी अपनी फ़्रेंड के साथ और वही मुझे लेकर गई थी, तो हम दोनों जो है वो बहुत ज़्यादा बातें कर रहे थे, तो उस वक्त मैं उस तरीके से वीडियो नहीं बना सकी, तो मैंने क्लिप्स बना लिए ताकि मैं आपको वॉइस ओवर कर कर मार्केट दिखा सकूँ। ये सेक्शन जो है ये है जी मेरी मम्मा का मोस्ट फेवरेट सेक्शन। अगर आपने मेरी लास्ट वाओ फाइव वाली वीडियो देखी हो तो वो तो मैंने अपनी मम्मा के साथ ही बनाई थी, वो भी मेरे साथ थी। तो ये जो सेक्शन है ये है क्रॉकरी सेक्शन और यहाँ पर क्या किस्म की क्रॉकरी मिलती है, मतलब कि अगर आप जाएंगे ना आपका दिल करेगा कि मैं सब कुछ ले लूँ। आप आप ये देखें कितना खूबसूरत है और यहाँ पर क्रॉकरी की जो क्वालिटी है वो भी बहुत अच्छी होती है। मेरी काफ़ी सारी फ्रेंड्स ऐसी हैं जो कि ये बात बताती हैं कि वो बड़े बड़े ब्रांड से और बड़ी बड़ी मार्केट से जैसे फ्राइंग पैन वगैरह या कुछ प्लेट्स वगैरह लेकर आती हैं तो वो जल्दी ख़राब हो जाते हैं। लेकिन ये gift शॉप से यानी कि ये 5 Riyal market से लेती हैं तो बहुत ज़्यादा अरसा चलते हैं और बिल्कुल ख़राब होने का नाम नहीं लेते हैं। तो अक्सर ऐसा होता है कि आप बड़े नाम की वजह से चीज़ ले लेते हैं, जैसे कि कोई ब्रांड वगैरह होता है, लेकिन उसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती। लेकिन कहीं पर ऐसा होता है कि आप सस्ती चीज़ ले लेते हैं लेकिन उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। सस्ती इस सेंस में कह रही हूँ क्योंकि सऊदी में 5 Riyal का इतना कुछ अब नहीं मिलता है। जो लोग रिसेंटली जा चुके हैं या जो लोग वहाँ रहते हैं वो मेरी इस बात से इत्तफ़ाक़ करेंगे क्योंकि सऊदी में अब काफ़ी ज़्यादा महंगाई हो गई है। तो इस हिसाब से या ये वाली मार्केट जो है ये काफ़ी रीज़नेबल है। अच्छा, ये 5 Riyal market आपको वैसे भी मिल जाएंगी, जैसे कि और भी होती हैं फाइव मतलब 5 Riyal मार्केट्स, लेकिन सबसे बेस्ट मुझे ये वाओ 5 लगी। यहाँ पर अगर ये बात कही जाए कि name it and have it, वही वाला सीन है कि यहाँ पर आपको सब कुछ मिल जाता है। अच्छा, अपने पिछले क्लिप में मतलब शुरू की वीडियो में अगर शायद देखा हो, जब मैं ऊपर की तरफ जा रही थी तो वहाँ पर अबाए थे। ये मैं बात आपको बता दूँ, वो अबाए 5 Riyal के नहीं हैं। अबाए यहाँ पर एक सेपरेट शॉप है, उस पर मिलते हैं, तो उसके जो प्राइसेस वगैरह हैं वो अलग हैं। मैंने कहा ये मैं बात आपको पहले बता दूं। अच्छा, आप ये प्लेट्स देखें, ये कितनी ज़बरदस्त हैं। मैं अपनी मम्मा को भी दिखा रही थी, यानी कि कॉल पर, और उनको कह रही थी कि अगर मैं उन मतलब लगेज का इशू ना हो तो मैं उनके लिए ये ज़रूर लेती, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी हैं और क्वालिटी भी नो डाउट बहुत अच्छी है। और ये मार्केट इतनी ज़्यादा ह्यूज है कि एक वीडियो में कवर करना बहुत मुश्किल है। वो वीडियो इतनी लॉन्ग हो जाएगी कि I think कोई भी नहीं देखेगा। इस वजह से कुछ ही क्लिप्स मैंने बनाए ताकि सबको एक आइडिया हो जाए कि यहाँ पर क्या क्या और किस किस तरह का मिल रहा है। यहाँ पे बहुत कुछ मिल रहा होता है और आप बहुत चीज़ें ले सकते हैं। अच्छा, कपड़ों के जो सेक्शन है उसकी शायद मैंने क्लिप्स नहीं बनाए हैं, लेकिन बच्चों के कपड़े, बड़ों के कपड़े और जैसे पैंट, टी शर्ट्स, स्वेटर, मतलब इस तरह की बहुत चीज़ें ऐसी हैं जो आपको ये 5 Riyal में मिल जाएंगी। और अगर आपने शॉपिंग करनी है, जैसे कि आप सोच कर आ रहे होते हैं कि भाई हमने इतने लोगों के लिए gifts लेने हैं, तो फिर ये best market है। और ये आप देखेंगे मसाला रखने के मुझे इतने पसंद आए हैं। ये अगर आपने मेरी एक वीडियो देखी हो सऊदी सऊदी एयरलाइन के एक्सपीरियंस की, तो मैंने इस तरह का बहुत सामान अपनी मामा के लिए लिया था, लेकिन वो मेरी ही कुछ गलती की वजह से Madina एयरपोर्ट पर रह गया था, तो इस वजह से अब मैं रिस्क नहीं लेती हूँ। लेकिन
ये जो मसाले के जार्स हैं
मुझे बहुत बहुत पसंद है और दिल करता है कि ये बहुत सारी मैं अपनी मम्मा के लिए लूँ।
यहाँ पर डिस्पोजेबल आइटम्स बहुत सारे आपको मिल जाएंगे, बहुत तरह के मिल जाएंगे और प्याले वगैरह, कप्स वगैरह बहुत कुछ मिल जाएगा, क्योंकि मैंने देखा है कि सऊदी में लोग डिस्पोजेबल आइटम्स बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। ये कहवा कप्स हैं और ये भी इतनी ह्यूज वैरायटी आपको यहाँ पर मिलेगी कि आपका जो दिल करे आप ले लें। कप्स यहाँ पर इतने अच्छे अच्छे कप्स और इतने खूबसूरत कप्स मिलते हैं यहाँ पर कि आपका बस दिल ही आ जाएगा। जो भी Makkah Madinah में शॉपिंग के हवाले से वीडियो होती है, मैंने देखा है कि उसके ऊपर लोग कुछ कुछ ही लोग ऐसे होते हैं जो कमेंट्स करते हैं कि भाई क्या वहाँ पर शॉपिंग करने के लिए जा रहे हैं। तो अगर आपके पास बजट है, आप अफोर्ड कर सकते हैं, तो आप अपने प्यारों के लिए gifts ला सकते हैं, इसमें कोई गलत बात नहीं है। आप अपने लिए भी कुछ ले सकते हैं, आप फजूल खर्ची ना करें। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि कोई चीज़ ऐसी है जो आप अपने मुल्क से लेंगे और वो एक्सपेंसिव होगी और आप यहाँ से लेंगे तो अच्छी क्वालिटी में और अच्छी मिल जाएगी, तो आप बिल्कुल ले सकते हैं। उसके अलावा कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनके काफ़ी पीछे लोग ऐसे हैं मोहब्बत करने वाले जो एक दूसरे को gifts देते हैं, तो बिल्कुल आप उनके लिए gifts ले सकते हैं और अच्छे बजट में ले सकते हैं। मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को जानती हूँ जिन्होंने बहुत बहुत हाई बजट gifts के लिए रखा और जब मैंने उनको ये वाली मार्केट का बताया और वो इस मार्केट में गए तो उनके काफ़ी ज़्यादा पैसे बच गए, इसलिए क्योंकि यहाँ पर उनको सब कुछ चीज़ें मिल गई और उनके बजट के अंदर अंदर मिल गई। यहाँ पर शैम्पूज़ और बॉडी वॉश, शावर जेल बहुत कुछ मिल जाता है और बहुत अच्छी क्वालिटी का भी मिल जाता है। अच्छा, ऐसा है कि बहुत सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी, कुछ ऐसी भी हैं जो लो क्वालिटी हैं, अगेन कहूँगी आपको बहुत अच्छे से देखना पड़ेगा। यहाँ पर ये जो कंटेनर्स हैं ये तो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है और ये मैं ज़रूर परचेज़ करती हूँ। मैंने यहाँ से जो भी शॉपिंग की उसकी तो मैं वीडियो नहीं बना सकी, लेकिन जो जो अच्छा लगा और जो जो किसी के लिए मुझे लेना था और वो मैंने यहाँ से ले लिया था। बस मेरा दिल कर रहा होता है इस मार्केट में जाके कि मैं सब कुछ ले लूँ। और ये था इस तरफ कप्स का सेक्शन था, मग्स का, तो यहाँ पर मेरा दिल कर रहा था कि मैं अपने पापा के लिए मग्स ले लूँ, क्योंकि वो जो है वो चाय ज़्यादा पीते हैं और उनको इस तरह के मग्स अच्छे लगते हैं। लेकिन बस ये है कि हम सब कुछ यहाँ से नहीं ले सकते हैं।
तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। Umrah Hajj के हवाले से बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव videos आने वाली है, इसलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इंशाअल्लाह जी अगली वीडियो में मुलाकात होती है, तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह।